हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Movies Trip पर। दोस्तों, महिला प्रधान फिल्मों के दौर में महिला सर्वाइवर को जुझारू और दमदार अंदाज में देखना दर्शकों के लिए काफी दिलचस्पी वाला काम रहा है। सर्वाइवर बनकर विजेताओं के रूप में उभरी नायिकाओं की फिल्मों की बात की जाए तो कुछ अर्सा पहले आई एन एस टेन और हाल फिलहाल की मिली और अकेली जैसी फिल्मों में नायिकाओं ने अपनी सशक्त भूमिका दर्ज की। इसी कड़ी को आगे बढ़ाती है लेखक निर्देशक निखिल नागेश भट्ट की अपूर्वा। फिल्म भले ही आपको हिंसात्मक लगे, मगर सर्वाइवर के रूप में यंग एक्ट्रेस tara sutariya को खूंखार गुंडों से दो दो हाथ करते देखना न केवल दिल की धड़कनें बढ़ाता है, बल्कि आपको प्रेरणा भी देता है कि जिंदगी के किसी भी हालात में हार ना माने। चलिए बिना किसी देरी के मूवी का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं कि तीन लोग गाड़ी से एक शादी में जा रहे होते हैं, शादी का सामान लेकर। तभी जुगनू, सुक्खा, बल्ली और छोटा ये चार डकैत गुंडे उन पर हमला करके उन्हें बेरहमी से मार डालते हैं और सारा सामान लूट लेते हैं। इस गैंग का यही काम था। दया क्षमा नाम की ये भावनाएं उनके अंदर थी ही नहीं। इसके बाद वो लोग एक जगह पर जाते हैं जहां इन चारों को टिप मिलती है कि एक ट्रक से सामान जाने वाला है, तो ये चारों उसी ट्रक को लूटने निकल जाते हैं। अब हम देखते हैं अपूर्वा नाम की लड़की सिड से मिलने आगरा जा रही होती है, जो कि उसका मंगेतर था। क्योंकि आज सिड का जन्मदिन था तो अपूर्वा बस में बैठकर उससे मिलने जा रही थी। उसी के पीछे उस गैंग की गाड़ी जा रही थी जो लोग ट्रक को लूटने जा रहे थे। रास्ते में जब उनकी गाड़ी चल रही होती है तो वो लोग बस वाले से साइड मांगते हैं। बस वाला उन लोगों की गाड़ी पर ध्यान नहीं देता, जिससे जुगनू को काफी गुस्सा आ जाता है। तो वो अपनी गाड़ी को बस के आगे लगाता है, फिर ड्राइवर और कंडक्टर दोनों को बाहर निकालकर उन्हें पीटने लगता है और फिर उनको गोली मार देता है। इसके बाद वे लोग बस में बैठे लोगों का सामान लूटने लगते हैं। उसी वक्त अपूर्वा के पास सिड का फोन आने लगता है। तभी सुक्खा उसे देख लेता है तो वह फोन उठाता है और उससे बात करने लग जाता है। सिड समझ जाता है कि फोन किसी और ने उठाया था। सिड गुस्से में उससे कहता है कि अपूर्वा से उसकी बात कराओ, लेकिन सुक्खा बोलता है कि हम तो इसे उठाकर ले जा रहे हैं, अगर हिम्मत है तो आओ और इसे छुड़ा ले जाओ। अपूर्वा उनके चंगुल से बचने की बहुत कोशिश करती है, पर वे लोग उसे जबरदस्ती उठा ले जाते हैं। फोन बस में ही गिर जाता है। तभी सिड का फोन आ रहा होता है तो एक आदमी बता देता है कि वो लोग अपूर्वा को उठाकर ले गए हैं। तभी मूवी के फ्लैशबैक में हमें पता चलता है कि सिड और अपूर्वा की अरेंज मैरिज होने वाली थी, लेकिन अब वो लोग उसको किडनैप करके ले जा चुके थे। वह लोग उसे खंडर सी पड़ी एक जगह पर ले जाते हैं जहां एक मालगाड़ी का डिब्बा खड़ा था। बल्ली, छोटा, सुक्खा तीनों अपूर्वा के साथ जबरदस्ती करने की कोशिश करते हैं और उसके साथ ऐसे पेश आ रहे होते हैं जैसे वो कोई लड़की नहीं, उनके लिए कोई खिलौना हो। तो अपूर्वा छोटा पर गुस्से में आके हाथ उठा देती है तो छोटा भी उसे खींचकर तमाचा मार देता है, जिसके कारण अपूर्वा बेहोश हो जाती है। जुगनू जो कि ये सब खड़ा होकर देख रहा था, वो अपनी जलती हुई सिगरेट को अपूर्वा के हाथ में रखकर बुझा देता है। तभी उस वक्त वहां से एक पंडित जा रहा होता है तो वे लोग उसे भी घेर लेते हैं ताकि वो किसी को कुछ बता ना पाए। वो चारों लोग नशेबाजी करते हुए शोर कर रहे होते हैं कि तभी अपूर्वा होश में आ जाती है। अपूर्वा चालाकी दिखाते हुए वहां से भाग निकलती है और पीछे पीछे ज्योतिष भी भागने लगता है। अपूर्वा पूरी ताकत से भाग ही रही थी कि तभी उसे बगल से आता छोटा दिखाई नहीं देता और वो उसे टकरा जाती है। ज्योतिष भी तुरंत रास्ता पलट के एक कोने में छुप जाता है। छोटा अपूर्वा के बाल पकड़कर उसे वापस ले जाने लगता है, लेकिन अपूर्वा उसे जान छुड़ाकर भागती है। छोटा फिर भी उसे पकड़ लेता है कि तभी अपूर्वा के हाथ में एक बाल्टी आ जाती है, जिसे वो उसके मुंह पर लगातार मारती है और उससे छोटा मर जाता है। चीखें सुनकर बाकी वो तीनों गुंडे वहां पर तुरंत आ जाते हैं और ये सब देखते हैं। वो ये देखकर हैरान हो जाते हैं कि एक लड़की छोटा को कैसे मार सकती है। उधर सेठ उस जगह पर पहुंच जाता है जहां से उन लोगों ने अपूर्वा को उठाया था। तो पुलिस तसल्ली देती है कि वे लोग लगे हुए हैं अपूर्वा को ढूंढने में। अपूर्वा के लिए भी किसी को जान से मारना आसान नहीं था, पर अपनी जान बचाने के लिए उसे ऐसा करना पड़ा था। अपूर्वा भाग ही रही होती है कि तभी एक गहरे कुएं में गिरने से वह बाल बाल बचती है। उन्हें अपूर्वा तो नहीं मिलती पर ज्योतिष मिल जाता है, तो जुगनू उसे मार देता है और फिर से वो सब लोग अपूर्वा को ढूंढने लग जाते हैं। अपूर्वा पर देख ही रही थी, पर वे इस हालत में नहीं थी कि वो ज्योतिष को मरने से बचा पाए। तभी ज्योतिष का फोन बजा है, तो उससे पहले कि वो लोग उस तक पहुंचते अपूर्वा फोन लेकर छुप जाती है। अपूर्वा के पास फोन था तो वह अपनी मदद के लिए किसी को भी बुला सकती थी और पुलिस को भी पता चल सकता था कि अपूर्वा कहाँ पर है। अपूर्वा ज्योतिष के मोबाइल से सिट को कॉल लगाती है, पर वह कॉल पिकअप नहीं कर रहा था। अननोन नंबर समझकर दो तीन बार फोन मिलाने पर आखिरकार सिट फोन उठा ही लेता है। तो वह बताती है कि वह एक खंडर पड़े गांव में है और उसने एक आदमी को मार डाला जिसका नाम छोटा था। इससे पहले कि वो कुछ और बताती, सुखा उसके पास आ जाता है तो वह फोन रख देती है। पुलिस को पूरी तरह से जानकारी हो गई थी कि अपूर्वा को कौन लोग उठाकर ले गए हैं, लेकिन वो कोई भी एक्शन नहीं ले रही थी। उनका कहना था कि उनके पास बंदूकें नहीं है और ऑर्डर भी नहीं मिला, इसलिए वो लोग कुछ नहीं कर सकते। सिट सोचता है कि उसे अपूर्वा को बचाने के लिए खुद ही कोई कदम उठाना होगा। रात हो गई थी तो अपूर्वा उसी कुएं की सीढ़ियों पर लटक के छुपी हुई थी, थी। वह सिट को फोन लगाती है कि पुलिस आ रही है या नहीं, लेकिन उसे पता चलता है कि पुलिस कुछ नहीं कर रही, तो वह खुद ही उसे बचाने के लिए आ रहा है। सिड अपूर्वा से उसकी लोकेशन मांगता है तो अपूर्वा लोकेशन सेंड कर देती है, पर बैलेंस बिगड़ने से मोबाइल सीधा पानी में गिर जाता है। वह तीनों लोग अब भी अपूर्वा को ढूंढने में लगे हुए थे। अपूर्वा कुएं से बाहर निकलती है तो उसे एक हथियार मिलता है जो कि एक हंसिया था जिसका इस्तेमाल होता है घास काटने में। वह भाग ही रही थी कि तभी बल्ली उसे घेर लेता है। अपूर्वा उसे लालच देती है कि तुम्हें जो करना है उसके साथ कर लो। तभी मौका पाकर अपूर्वा उसका निजी अंग काट देती है। फिर वह वहां से भाग जाती है। तभी जुगनू सुखा से कहता है कि बल्ली को अस्पताल ले जाना होगा, लेकिन सुखा लड़की के पीछे इतना पागल हो गया था कि वह बल्ली को ले जाने के लिए मना कर देता है। उधर सेठ कानून को हाथ में लेते हुए पुलिस को अकेला पाकर किडनैप कर लेता है और उसकी बंदूक और बाइक लेकर निकल पड़ता है अपूर्वा को बचाने। अपूर्वा अब तक उनसे भाग ही रही थी। वह सोचती है कि उसके साथ जो कुछ भी गलत करने की कोशिश की गई अब वो उसका बदला जरूर लेगी।
और उस गैंग का पूरी तरह से खात्मा करेगी। वह प्लान बनाते हुए जुगनू को अपने पीछे भगाती है और फिर अचानक सामने कुआं आ जाता है तो अपूर्वा मुड़ जाती है, लेकिन जुगनू उसी में गिर जाता है और यही अपूर्वा का प्लान था। कुएं की सीढ़ियां काफी ऊंचाई पर थी तो जुगनू चढ़ नहीं पा रहा था, तो इसी बात का फायदा उठाते हुए अपूर्वा ऊपर से पत्थर फेंक फेंक कर उसे मार डालती है। अब सिर्फ सुक्खा बचा था। सुक्खा को किसी के भी मरने का कोई फर्क नहीं पड़ रहा था, बल्कि वो अब भी किसी भी हाल में अपूर्वा को पाना चाहता था। बल्ली गाड़ी में अब भी घायल पड़ा हुआ था। अपूर्वा उसे भी वहां पहुंचा देती है जहां छोटा जुगनू और सुक्खा को पहुंचाया था। सुक्खा अब भी अपूर्वा को ढूंढ ही रहा होता है कि तभी अपूर्वा कार चालू करके उसे टक्कर मार देती है। अपूर्वा को ठीक से गाड़ी चलानी नहीं आती थी और वह खेत में गाड़ी को घुसा देती है, जिससे अब अपूर्वा को पैदल ही भागना पड़ जाता है। भागते भागते वह रेलवे की सुरंग में आ जाती है, पर सुक्खा ने उसका पीछा वहां भी नहीं छोड़ा। अपूर्वा सुरंग को पार कर लेती है, तभी ट्रेन के आने की आवाज आती है तो अपूर्वा सुक्खा को पत्थर मार मार के उसे सुरंग के बीच ही रखती है ताकि ट्रेन से कुचल के सुक्खा मर जाए, लेकिन सुक्खा फिर भी बच जाता है, लेकिन वो पूरी तरह से घायल हो चुका था। लेकिन वो अब भी अपूर्वा का पीछा नहीं छोड़ रहा था और सुक्खा कहता है कि वो उसके साथ शादी करेगा और उससे उसका नाम पूछता है। तभी अपूर्वा एक बड़ा सा पत्थर उठाती है और उसके मुंह पर फेंकते हुए कहती है कि मेरा नाम अपूर्वा है। अपूर्वा कैसे भी करके ट्रेन क्रॉसिंग लाइन के ऑफिस तक पहुंच जाती है और तुरंत सिड को कॉल करती है। अपूर्वा बहादुरी दिखाते हुए उन दरिंदों से बच निकलती है। फिर इसी कहानी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। दोस्तों, फिल्म की कहानी महिला केंद्रित है। फिल्म का विषय सशक्त होने के साथ साथ जरूरी भी है। आए दिन सोशल मीडिया पर महिलाओं के साथ युवाओं के बदसलूकी करने वाले वीडियो आम है। यह फिल्म इस बात पर जोर देती है कि बुरे से बुरी परिस्थिति में महिलाओं को हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, बस थोड़ी सी हिम्मत और सूझबूझ से वे हालात बदल सकती हैं। सर्वाइवर थ्रिलर होने के बावजूद फिल्म में सिर्फ हिंसा और दहशत से भरे हुए सीन नहीं है, बल्कि अपूर्वा के जीवन और सिड के साथ उसकी सगाई के पलों के साथ फिल्म को बीच में हल्का करने की भी कोशिश की गई है। फिल्म की खूबियों में इसकी लंबाई है जो कि दो घंटे से भी कम है, जिस वजह से आप फिल्म में शुरू से आखिर तक जुड़े रहेंगे। खामियों की बात करें तो कहानी हम पहले से ही गेस कर चुके होते हैं, जो रहस्य और रोमांच को कम कर देता है। फिल्म का गीत संगीत भी औसत है। tara sutariya की इमेज एक ग्लैमरस अभिनेत्री की रही है, लेकिन इस फिल्म में उन्होंने अपनी इमेज के विपरीत परफॉर्मेंस दी है। फिल्म की शीर्षक भूमिका भी उन्हीं की है और उन्होंने इस बात के साथ पूरी तरह से न्याय किया है। अपने किरदार में डर से लेकर उसकी कमजोरी, साहस और पश्चाताप सभी को हर सीन में उन्होंने जिया है। raj pal yadav, abhishek banarjee नकारात्मक किरदार में चमके हैं। सुमित और आदित्य का काम भी अच्छा है। तो इन सबके बेहतरीन अभिनय की वजह से आप इस फिल्म को एक बार तो जरूर देख सकते हैं। तो दोस्तों, आगे भी आपको ऐसे ही मूवियों के स्टोरी एक्सप्लेनेशन चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे आपको न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद।